हेलो फ्रेंट्स एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल देविंटेज हब में दोस्तों आज हम आपके लिए लेके हैं हैं फिलिप्स का सीडी साउंड मिशीन मॉडल नमबर AZ1047 बहुत ही शांदार कंडिशन में हैं बिल्कुल नीट और क्लीन तो पहले इसके फंक्शन के बारे में जान लेते हैं यहां फ्रेंट पे यह इसका LCD डिस्प्ले है यह सीडी के लिए बटन्स है यह इसका कैसेट का डोर कैसेट के लिए बटन्स पोज यहाँ पे यहाँ पे इसका वॉल्यूम कंड्रोलर है यहाँ पे MP3 लिंक के लिए सॉकेट और यहाँ पे टुणिंग है यहां पे इसका Dynamic Вас Gumbs is तरह यह रेडियो के लिए स्केल है यह रेडियो के बेंट सेलेक्टर FM और वीडियू वेप यह इसका हैंडल Family और यहां पे पावर कोड लगा सकते हैं यहां पे नीचे यह इसका बैटरी का डोर है यह फिलिप्स का स्टीकर यहां पे इसका मॉडल नंबर इस तरफ इसका फंक्शन सेलेक्टर है सीडी, टूनर, MP3 लिंक और टेप तो बहुत ही शांदर कंडिशन में है तो चली इसको चला के देखते हैं और परफॉर्मेस चेक करते हैं इसकी तो मैंने इसको कनेक्ट कर दिया है पहले एक एसर प्लेयर की परफॉर्मेस चेक करेंगे यहां से, ओपन यहां से प्ले यह फॉर्वर्ड यह रिवर्ड तो कैसेट प्लेयर की परफॉर्मेस आपने देखी लाजवाब परफॉर्मेस है बिल्कुल क्लियर साउंड बहुत ही शांदर आउटपुट है तो अब इसको MP3 लिंक पे भी चेक करते हैं दोस्तों तो मैंने इसे MP3 लिंक से भी कनेक्ट कर दिया है यहां से इसे MP3 लिंक फ्रंक्शन पे सेलेक्ट करेंगे अब म्यूजिक प्ले करेंगे यह इसका डाइनेमिक बास पूस्ट अन और आफ सब्सक्राइब करेंगे तो MP3 Link की performance भी आपने देखी बहुत ही शांदार output है बिल्कुल clear sound तो आप इसको रेडियो पे भी चेक करते हैं दोस्तों यहाँ से इसे चिद्रलो कारिक्रम में ले रहे हैं एक छोट असांत्रा यह मीडिय में तो रेडियो की performance भी आपने देखी दोनों बैंड्स पे perfect working है बहुत ही शांदार output है तो CD player इसका working में नहीं है इसमें lens replace करके आप उसों भी working order मिला सकते हैं तो अब मैं आपको इसका price बता देता हूँ दोस्तों यह आपको 2000 रुपे का मिल जाएगा all over India आप कहीं पे भी इसको मगवा सकते हैं अगर आप purchase करना चाते हैं तो हमसे contact कर सकते हैं description में हमारा contact number है तो अभी के लिए बस इतना ही जल्दी ही मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई product के साथ तब तक के लिए आप हसते रहें मुस्कुराते रहें धन्यवाद दोस्तों